Hello and welcome to my channel Sarva Shiksha Academy. मैं आपकी होस्ट नीतू कश्यप। आज आप लोगों को tally prime में sale voucher की एंट्री कैसे करते हैं with GST and with separate discount column, मैं ये सारी चीज़ें आज आपको बताने वाली हूँ। तो बेसिकली आप, मैं tally prime ओपन कर चुकी हूँ और इसके अंदर आप लोगों को सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, अगर आप sale voucher बनाना चाहते हो तो सेल बनाने से पहले हमें दो चीज़ें ध्यान में रखनी है जो मैंने अभी आपको बताई हैं। पहला, जो हम sale bill बनाने वाले हैं या sale voucher बनाने वाले हैं उसमें आप GST लगाने वाले हो तो GST के फीचर्स एक्टिवेट करने हैं। दूसरा, आप उसमें डिस्काउंट भी दिखाना चाहते हो, आप पर्टिकुलर स्टॉक आइटम पे सेपरेट डिस्काउंट शो करना चाहते हैं तो हमें इस फीचर को भी एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एफ इलेवन की प्रेस करना पड़ेगा। फिलहाल मैं गेटवे ऑफ tally में आ चुकी हूँ और यहाँ मैंने एफ इलेवन प्रेस कर दिया है। यहाँ से दो फीचर्स आपको एक्टिवेट करने हैं। अगर आपके tally prime में सारे फीचर्स एक्टिवेट नहीं होते तो यहाँ आप देख सकते हैं कि दो ऑप्शंस मिल रहे हैं। आप अगर ये दोनों ऑप्शंस, मोर ऑप्शंस वाला जो ऑप्शन है वो नो हो तो आप इसको येस कर लीजिए, बाकी जितने भी फीचर्स हैं वो भी आपको यहाँ दिख जाएंगे। तो GST का फीचर जैसा कि आप देख रहे हैं, GST enable goods and service tax वाला फीचर एक्टिवेट है। जब आप इसको येस करते हैं तो यहाँ डिटेल खुल के आती है GST की। तो GST की डिटेल यहाँ पे ओपन होके आई है। तो हमने जो भी रैंडम मैंने कोई GST नंबर डाल दिया था फिफ्टीन डिजिट का, ये प्रॉपर सीक्वेंस में GST नंबर होता है। इससे पिछली वीडियो के अंदर भी मैंने ये सारी चीज़ें आपको बताई थी। इसके बाद हमने ई वे बिल नो किया था, जो डिटेल्स हमें नहीं चाहिए थी वो हम सारी डिटेल्स नो करके चले थे। Set alter GST rate detail वाले इस ऑप्शन को आपको येस करना है, एंटर करेंगे तो जब येस करेंगे आप इसको तो आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी यहाँ पे GST रेट एटीन परसेंट दिया हुआ है। ये GST रेट एटीन परसेंट आपका चलेगा, हर बिल पे चलेगा जो भी आप नॉर्मल sale bill या परचेज बिल बनाएंगे। लेकिन अगर आप चाहते हो कि जो भी स्टॉक आइटम आप डाल रहे हैं हर एक स्टॉक आइटम पे अलग से GST रेट आपको डालना है सेपरेट, तो इसके लिए इनेबल GST क्लासिफिकेशन वाले ऑप्शन को भी आप येस रखेंगे, बाकी डिटेल्स को एक्सेप्ट करा के आप बाहर आ जाइए। और एक ऑप्शन हम और भी एक्टिवेट करने वाले हैं जो मैंने आप लोगों को बताया है, सेपरेट डिस्काउंट वाला ऑप्शन, तो वो इन्वेंट्रीज में मिलना चाहिए क्योंकि हम इन्वेंट्री पे डिस्काउंट लगाने वाले हैं। और ये देख सकते हैं आप नीचे use discount column in invoice, इस वाले ऑप्शन को आप यहाँ से येस कर दीजिए तो डिस्काउंट कॉलम भी हमारे उस बिल में शो हो जाएगा। और आप इसको कर दीजिए कंट्रोल ए से एक्सेप्ट होता है, एक्सेप्ट करा के आप गेटवे ऑफ tally में वापस आ जाइए। यहाँ जाने के बाद अब आपको वाउचर्स पे जाना है और sale bill बनाने के लिए हम यहाँ देख सकते हैं, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे sale bill जो है ऑप्शन यहाँ दिख रहा है। तो मैंने क्या किया, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देती हूँ। ये है सेल और यहाँ इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो आपको sale bill यहाँ पे मिल जाएगा, आप क्लिक कर दीजिए। Sale voucher ओपन हो चुका है। Sale voucher के अंदर डिफॉल्ट एक कंपनी आ रही है, बट मुझे ये कंपनी नहीं चाहिए, कोई नया पार्टी जिससे जो कि सेलर है, जिससे आप सामान खरीद रहे हैं, जो आपका सेलर है मेनली जो सेल कर रहा है, मेनली जो सेल कर रहा है उस पार्टी का नाम यहाँ पे आएगा। डेटर आप बनाएंगे यहाँ पर। अगर आप चाहते हैं कि डेटर क्रिएट करना पड़ेगा तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने सी प्रेस किया तो क्रिएट ऑप्शन आ रहा है और नीचे कुछ पार्टीज आ रही हैं। तो मैंने क्या किया, क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक किया और एक डेटर मैंने यहाँ एक्स वाई जेड के नाम से बना लिया, एक्स वाई जेड कंपनी के नाम से मैंने एक डेटर बना रही हूँ। तो आप सन्ड्री डेटर यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। इतना करने के बाद maintain balance bill by bill वाला फीचर एक्टिवेट रखना है और आप इस पार्टी का GST डिटेल भी एक्टिवेट करेंगे। तो जब आप GST डिटेल पे आएंगे, रजिस्ट्रेशन टाइप में जाना, रेगुलर, रेगुलर लेना और इसका GST नंबर आपको डालना पड़ेगा। जो भी 15 डिजिट का GST नंबर यहाँ पे होता है वो आपको डालना पड़ेगा। फिर ये भी मैंने रैंडम ही डाला है, इसमें क्या सही है क्या गलत है इतना मैंने अभी इसमें ध्यान नहीं दिया है। 15 डिजिट का होना चाहिए। फिर आप इसको यहाँ पर सेव करके चलेंगे, इसको आप येस करेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा GST रजिस्ट्रेशन टाइप क्या है और GST नंबर उसका क्या है। डन, इसको आप सेव कर दीजिए। पार्टी का नाम डालते ही आपके पास एक विंडो खुलेगी डिलीवरी नोट की। ये जो Sale Bill हम बना रहे हैं वो डायरेक्ट Sale Bill बना रहे हैं, इसमें कोई आ, सेल ऑर्डर नहीं था, कोई डिलीवरी चालान नहीं था, बिना बिना चालान के हम ये बिल बना रहे हैं, तो कोई चालान नंबर या डिलीवरी नोट नंबर नहीं आएगा। आप नॉट एप्लीकेबल करके इसको आ सकते हैं। और ये डिटेल जो है आप अगर आपके पास है तो ये डिटेल फिल कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको स्किप करके भी आ सकते हैं। बाकी कुछ डिटेल और एड्रेस वगैरह पार्टी का पूछ रहा है, अगर है तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज आप उसको लेफ्ट कर सकते हो। फिर यहाँ हमें चाहिए सेल्स लेजर, जो कि अभी नहीं है मेरे पास। शो मोर में जाके आप क्लिक करके देख लीजिए, अगर आप यहाँ पे है तो ठीक है, पिक कर लीजिए, अदरवाइज क्रिएट करना है तो मैं क्रिएट पे क्लिक करूंगी और मैं बनाऊंगी यहाँ पे सेल्स का लेजर, जो कि जाएगा अंडर सेल अकाउंट। इसमें यहाँ आपको फिलहाल डिस्काउंट शो नहीं करना है, आप इसको नॉट एप्लीकेबल करके चलेंगे और यहाँ से आप गुड्स सर्विसेज की जगह गुड्स लेके इसको सेव कर दीजिए। इतना करने के बाद आप देख सकते हैं, यहाँ ध्यान से देखिए, सबसे पहले आ रहा है name of item, quantity, rate पर, पर rate and discount and amount. तो मैं आइटम वन आइटम टू को पिक कर लेती हूँ, या कोई नया स्टॉक आइटम बनाना है। मान लीजिए मैंने कोई नया स्टॉक आइटम बना रही हूँ, मैंने तो न्यू स्टॉक आइटम क्रिएट किया और मैं बना रही हूँ यहाँ पे कीबोर्ड। तो मैंने कीबोर्ड बनाया, कीबोर्ड को मैं, कीबोर्ड किस कंपनी का है अगर वो भी बनाना चाहते हैं तो आप क्रिएट कर सकते हैं, अंडर ग्रुप में डाल सकते हैं, प्राइमरी में रखना है तो आप प्राइमरी में भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसको प्राइमरी में छोड़ दिया और कीबोर्ड को हमें यूनिट पीसेस में रखना है। इतना करने के बाद GST डिटेल्स पूछी जाएंगी इसकी। ये GST डिटेल आपको दिखाई देंगी जब आप वो फीचर हमने एक्टिवेट किया था जिसमें हमने GST क्लासिफिकेशन किया था। अगर आप पर्टिकुलर स्टॉक आइटम पे GST लगाना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को आप येस करेंगे GST के, और नीचे आकर इसका डिस्क्रिप्शन और इसका एचएसएन नंबर डाल सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है। तो मैंने रैंडम कोई भी नंबर 4 डिजिट का डाल दिया है।
और यहाँ पे आपको लेना है टैक्सेबल। टैक्सेबल लेने के बाद कीबोर्ड पे कितना परसेंट GST लगता है वो आपको यहाँ ध्यान रखना है। मान लीजिए मैंने बारह परसेंट GST यहाँ पे लगा दिया है तो वो छः छः परसेंट यहाँ पे ले लेगा। पहला स्टॉक आइटम मेरा डन हो चुका है। अब यहाँ इस विंडो में एलोकेशन में आएंगे कीबोर्ड के, तो ये ट्रैकिंग नंबर मांग रहा है, तो ये not applicable है और ऑर्डर नंबर भी not applicable है, क्योंकि ना ही हमारा सेल ऑर्डर हमने बनाया है, ना ही हमने कोई चालान बनाया है, हम डायरेक्ट सेल कर रहे हैं, तो ये नंबर not applicable रहेंगे। अब मैंने फाइव क्वांटिटी यहाँ पर ले ली, फाइव पीसेस, और एक कीबोर्ड का रेट मैंने यहाँ डाल दिया थ्री फिफ्टी। तो ये चीज़ यहाँ पर आ गई जिसपे मैंने फाइव परसेंट डिस्काउंट यहाँ पे शो कर दिया। तो अगर मैं डिस्काउंट यहाँ पे जीरो करती हूँ तो उसका रेट कुछ और होगा, अगर मैं डिस्काउंट यहाँ पे दे देती हूँ तो उसका रेट कुछ और होगा। तो जो भी टोटल क्वांटिटी के अकॉर्डिंग जो अमाउंट बन रहा है उसके अमाउंट पे पाँच परसेंट डिस्काउंट यहाँ पर माइनस हो जाता है उसका। एंड ऑफ लिस्ट कीजिए। दूसरा स्टॉक आइटम कौन सा क्रिएट करने वाले हैं, तो वो स्टॉक आइटम आपको यहाँ पे बनाना पड़ेगा। तो मैं क्रिएट करने वाली हूँ दूसरा स्टॉक आइटम, तो मैंने यहाँ पे बना दिया है माउस। माउस को भी मैं प्राइमरी में रखूंगी, पीसेस लूंगी यहाँ पर, और इस पे भी मैं GST लगाने वाली हूँ, इस पे भी सेम GST लगाने वाली हूँ। हमने डाला था ट्वेल्व परसेंट, तो ये छः छः percent central tax and state tax यहाँ पे लग जाएगा। इतना करने के बाद आप डन कीजिए। सेम ट्रैकिंग नंबर और order number not applicable. Mouse के कितने पीसेस आप बनाने वाले हैं, तो सेम फाइव माउस के पीसेस भी लेने वाली हूँ, लेकिन यहाँ पे माउस में बनाने वाली हूँ टू हंड्रेड पर पीस के अकॉर्डिंग, और यहाँ भी same five percent GST, five percent इस पे डिस्काउंट। अगर आप चेंज करना चाहते हो तो इसके ऊपर मान लीजिए मैंने टेन परसेंट डिस्काउंट दे दिया माउस के ऊपर, तो टेन परसेंट डिस्काउंट भी अलग लेगा। सॉरी, यहाँ पे क्या हुआ है, कुछ एंट्रीज में गड़बड़ हुई है, मेरा बैक स्पेस हुआ, इस वजह से कीबोर्ड का डिटेल यहाँ से जा चुका है। तो कीबोर्ड हमने थ्री फिफ्टी का लिया था और यहाँ पर हमने फाइव परसेंट GST दिया था, इसको फाइव परसेंट डिस्काउंट सॉरी दिया था। और नेक्स्ट हम ले रहे थे माउस, जिसमें माउस की क्वांटिटी जो मैंने ली थी सेम फाइव क्वांटिटी ली थी, जिसमें रेट मैंने लिया था टू फिफ्टी और इसमें डिस्काउंट हमने दिया था टेन परसेंट। तो ये मैंने इस तरीके से यहाँ पे ले सकती हूँ। यहाँ पे चेंज जैसे भी आप रेट और डिस्काउंट डालेंगे उसके अकॉर्डिंग ही डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा। तो आप देख सकते हैं हमने क्या किया, दोनों ही स्टॉक आइटम में रेट तो GST का सेम लगाया हमने, लेकिन डिस्काउंट हमने सेपरेट लगाया है। तो एक न्यू चीज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी कि हम पर्टिकुलर स्टॉक आइटम पे सेपरेट डिस्काउंट भी लगा सकते हैं और सेपरेट GST भी लगा सकते हैं। दोनों पे GST का रेट भी आप अलग-अलग लगा सकते हो। इतना करने के बाद नीचे आप आइए जहाँ CGST and SGST भी आप यहाँ से लगा सकते हैं। इस तरीके से दोनों ही स्टॉक आइटम पे CGST और SGST लग चुका है। अगर आपको लगता है कि किस तरीके से यहाँ पे चेंजेस हुए हैं, डिटेल्स आई हैं, तो आप इसके लिए आप चेक भी कर सकते हो, आप खुद कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि फाइव परसेंट जो है हमने डिस्काउंट दिया था ऊपर वाले स्टॉक आइटम पे कीबोर्ड पे, नीचे टेन परसेंट दिया था और दोनों पे ही मैंने यहाँ पर ट्वेल्व ट्वेल्व परसेंट GST लगाया है, तो वो ट्वेल्व ट्वेल्व परसेंट GST के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे टोटल अमाउंट रेट बन के आया है। तो इसको आप क्या करेंगे, अब इसको आप एक्सेप्ट कराएंगे, एक्सेप्ट कराने के बाद आपका बिल सेव हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं इसको प्रिंट करके देखना तो एक स्टेप पेज अप वाला की अपने कीबोर्ड से दबाइए, आप Sale Bill पे वापस आ गए, ऑल्ट पी से आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। प्रिंट करने के लिए आप प्रीव्यू करके एक बार देख लीजिए कि प्रीव्यू आपका कैसा आ रहा है, और आप इसको जूम करके भी देख सकते हैं कि ये आपका कंपनी का नाम, GST नंबर, स्टेट कोड, ये सब कुछ आ रहा है। और आपका यहाँ से देख सकते हैं क्या क्वांटिटी है, जिसका एचएसएन नंबर डाला था उसका एचएसएन नंबर आएगा, जिसका नहीं डाला था नहीं आएगा। आपने कितने पीसेस लिए थे, क्या रेट लिया था, कितना डिस्काउंट था, और GST की डिटेल भी आपको यहाँ पर नजर आ रही है। और नीचे आप देख सकते हैं किस पे कितना GST लगा था, वो परफेक्टली उन्होंने यहाँ पर टोटल आंसर हमें यहाँ शो करके दिया है। और इसी बिल को आप इजीली प्रिंट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जैसे हम परचेज बिल बनाते हैं, Sale Bill बनाते हैं, इस तरीके से जितने भी बिल्स आप बनाना चाहें यहाँ बना सकते हो और इनको इजीली प्रिंट करके भी देख सकते हैं। तो इसी तरीके की मोर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल Sarva Shiksha Academy को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, पसंद आता है, समझ आता है, तो आप इस वीडियो के आ, कमेंट में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.